तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक ट्रिमर मशीन आई है और ये ट्रिमर मशीन मेरे पास रिपेयरिंग के लिए नहीं आई। दरअसल क्या हुआ कि ये जो ट्रिमर मशीन है जिस कस्टमर की है, उन्होंने सफाई के लिए इसके ब्लेड वगैरह को खोल दिया और खोलने के बाद अब उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि इसके ब्लेड को हमें किस तरीके से दोबारा से फिट करना है। वो इसको लेके काफ़ी परेशान हो गए, तब जाके वो मेरी दुकान पे आए कि भाई आप इसे फिट कर दीजिए, मुझसे फिट नहीं हो रहा। और अक्सर ये प्रॉब्लम काफ़ी सारे लोगों को हो ही जाती है जाने अनजाने, जिनको ज़्यादा नॉलेज नहीं होती उसके बारे में। तो यहाँ पे आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से अगर आपकी भी ट्रिमर मशीन है और आप उसकी सफाई कर रहे हो तो किस तरीके से उसके ब्लेड को आपको फिट करना है। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो ट्रिमर मशीन है बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रही है। आप देख सकते हो इसकी मोटर जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रही है। लेकिन सफाई के लिए कई बार हमें इसके ब्लेड को खोलना पड़ता है, लेकिन प्रॉब्लम तभी बनती है जब हम इसे दोबारा से सेट नहीं कर पाते। तो यहाँ पे देखिए किस तरीके से हम सेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमें ये लेना है, ये इसकी बॉडी का ही पार्ट है, तो ये इसके अंदर लगेगा। तो यहाँ पे देखिए ये इसके अंदर देखिए ये प्लास्टिक हमारा उठा हुआ है यहाँ से, और देखिए उन्होंने ज़बरदस्ती इसे फिट करने की कोशिश करी तो यहाँ से इसका प्लास्टिक क्रैक हो गया, यहाँ से इसका लॉक भी क्रैक हो गया है। फिलहाल हमारा काम चल जाएगा। तो यहाँ पे ये जो प्लास्टिक यहाँ पे उठे हुए हैं और इसके अंदर देखिए ये पत्ती हमारी साइड में उठी है। तो हमें इसी तरीके से इन चीज़ों को ध्यान रख के इसको इस तरीके से रखना है। ये देखिए इस तरीके से हम रखेंगे और इस तरीके से रखने के बाद हम इसको प्रेस करेंगे। देखिए इस तरीके से करेंगे प्रेस, तो यहाँ पे ये अपने आप ही इसके अंदर फिट हो जाएगा, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये लॉक हो चुका है। तो इसके अंदर कुछ भी नहीं था, बस आपको तरीका पता होना चाहिए कि किस साइड हमें इसे लगाना है। और काफ़ी सारे लोग उल्टा लगा देते हैं और ज़्यादा जोर लगा देते हैं, जिसकी वजह से लॉक वगैरह हमारे टूट जाते हैं। तो ये चीज़ हमारी लग चुकी। अब इसके अंदर देखिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे देखिए इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसके अंदर देखिए ये जो प्लास्टिक है इसके अंदर हमारे दो होल बने हुए हैं और ये इसके साथ का स्प्रिंग है। तो ये स्प्रिंग देखिए काफ़ी सारे लोगों को ये समझ नहीं आता इस साइड में लगेगा या फिर इस साइड में लगेगा। तो यहाँ पे देखिए कट बना भी होता है, सारी चीज़ें देखिए जब आप ध्यान से देखोगे तो आपको सारी चीज़ें दिख जाएगी। यहाँ पे देखिए इस टाइप से कट बना हुआ है, तो ये स्प्रिंग हमारे इसी साइड से लगेगी, ना कि बैक साइड से लगेगी। तो इसको हम कुछ इस तरीके से लगाएंगे और ध्यान से देख लो क्योंकि इसके अंदर हाथ की कलाकारी है और कुछ भी नहीं है। बस। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड इस तरीके से हमने स्प्रिंग को लगा लिया। अब स्प्रिंग को लगाने के बाद देखिए फ्रेंड ये जो प्लास्टिक का हिस्सा है ये हमारे छोटे ब्लेड में लगता है। अब इसके अंदर देखिए एक तो हमारा इस साइड में है और एक इस साइड में है, तो हमें ये समझ नहीं आता हम इसको किस साइड में लगाएं। तो देखिए इसको हम इस साइड में लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हम लेंगे और इसको इस तरीके से पकड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से हमने लगा दिया, तो बिल्कुल आसान है। ये देखिए मैं फिर से दिखा रहा हूँ, इस तरीके से हमने ब्लेड को लिया, यहाँ पे ये लॉक है, ये हमारा अंदर की तरफ जाएगा और इस तरीके से ये सेट हो जाएगा। तो देखिए कितनी आसानी से सारी चीज़ें सेट हो गई। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड सबसे पहले हमें इसी ब्लेड को फंसाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए इस तरीके से ये चीज़ें हमारी, ये जो हमारा मोटर का ये बिट निकली हुई आगे की तरफ, ये हमारे बीचों बीच जाएगी। देखिए इसके अंदर ये बीचों बीच जाएगी, इस कट के बीच में ये इस तरीके से गई और ये वाला जो स्प्रिंग है ये यहाँ पे अटकेगा, ठीक है। आपको बाहर नहीं रखना है, ये यहाँ पे अटकेगा और इसको हम इस तरीके से प्रेस करेंगे, जोर से हमें प्रेस करना पड़ेगा। इस तरीके से हमने प्रेस करा तो ये अपनी जगह पे आ जाएगा। अब उसके बाद ये जो ब्लेड है इसको हमें इस तरीके से रखना है। देखिए इस तरीके से आपको दबा के सारी चीज़ें सेट करनी पड़ेगी और यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने सेट कर दिया है। और दबाने के बाद आपको ये ज़ोर से दबाना है फ्रेंड, ज़ोर से दबाने के बाद आपको लूजिंग बिल्कुल भी नहीं करनी। और उसके बाद इसके अंदर जो पेच है इसको हमें टाइट करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने दोनों पेच को टाइट कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो ब्लेड है अपनी जगह पे यहाँ पे फिट हो चुका है। बिल्कुल नज़दीक से मैं आपको दिखा दूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लेड अपनी जगह पे अच्छे तरीके से लग चुका है। अब यहाँ पे देखिए मैं बटन को प्रेस करके भी दिखा दूँ आपको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मोटर हमारी बिल्कुल बढ़िया तरीके से चल रही है। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा आपको अपने बाल काट के दिखा दूँ हाथ के। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे ये बाल को भी क्लीन कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से मैं ज़्यादा नहीं करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो इसने हमारे बाल को भी अच्छे तरीके से काट दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड ये जो मशीन है हमारी यहाँ पे इसके जो ब्लेड हैं इसको हमने सेट कर दिया है और इसी तरीके से आप अपनी किसी भी ट्रिमर के ब्लेड को बड़े आराम से सेट कर सकते हो। और दूसरी बात क्या है फ्रेंड कि कई बार हम देखते हैं जैसे कि काफ़ी सारी मशीन के अंदर ब्लेड को सेट करने के बाद आवाज़ बहुत ज़्यादा करता है, तो उस कंडीशन में एक तो आपको ब्लेड की पोजीशन को बिल्कुल अच्छे से चेक कर लेना है और अगर आपको लग रहा है कि ब्लेड सही जगह पे फिट है और उसके बाद भी आवाज़ कर रहा है तो वहाँ पे आपको सिलाई मशीन का जो तेल होता है वो हल्का सा आपको डाल देना है। हल्का हल्का यहाँ पे हम डालेंगे तो उससे जो आपकी आवाज़ है वो कम हो जाएगी अगर आपका ब्लेड सही जगह पे सेट है तो। अगर सेट नहीं है तो आप बेशक उसके अंदर तेल डालो, मोबिल डालो, आवाज़ हमारी कम नहीं होने वाली। तो इस तरीके से फ्रेंड यहाँ पे ये trimmer repair हो चुकी है। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।